Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे इन युवाओं का खुराक भत्ता बढ़ाने की तैयारी। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए समाज कल्याण विभाग द्वारा संचालित कोचिंग केंद्रों में पढ़ने वाले अनुसूचित जाति के युवाओं का खुराक भत्ता बढ़ाने की तैयारी है। अब इन युवाओं को पचहत्तर रुपए प्रतिदिन की दर से खुराक भत्ता दिया जा रहा है। इसे बढ़ाकर एक सौ चौदह रुपए प्रतिदिन करने का प्रस्ताव है। बीते सत्रह अप्रैल को आगरा मंडल के विभागीय कामकाज की समीक्षा बैठक में समाज कल्याण मंत्री स्वतंत्र प्रभार असीम अरुण ने संकेत दिया। साथ ही इन कोचिंग केंद्रों में पढ़ाने वाले अतिथि प्रवक्ताओं का प्रति व्याख्यान मानदेय भी दो हजार रुपए कर दिया गया है। UP-Delhi सहित पड़ोसी राज्यों से Uttarakhand आने वालों की होगी Corona जांच। Corona की चौथी लहर की आशंका के मद्देनजर Uttarakhand सरकार जल्दी दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों का कोविड टेस्ट कराने जा रही है। टेस्टिंग की क्षमता को भी दोगुना बढ़ाने का फैसला लिया गया है। तापमान बढ़ने के साथ ही दिल्ली, UP सहित पड़ोसी राज्यों से भारी संख्या में पर्यटक Uttarakhand की ओर रुख करते हैं। ऐसे में Uttarakhand में भी Corona केस बढ़ने की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। सरकार बॉर्डर पर ही पर्यटकों और यात्रियों की कोविड जांच शुरू कर सकती है। चूंकि अगले महीने तीन मई से चारधाम यात्रा भी शुरू होने वाली है, ऐसे में कोविड संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए Corona जांच अनिवार्य की जा रही है। CM yogi की सख्ती, UP में छह हजार से ज्यादा हटाए गए अवैध लाउड स्पीकर। UP सरकार के निर्देश पर धार्मिक स्थलों से अब तक अवैध रूप से लगाए गए छह हजार इकतीस लाउड स्पीकर हटाए गए और अनेक स्थानों पर वैध ध्वनि विस्तारक यंत्रों की आवाज धीमी की गई। प्रदेश के अपर पुलिस महानिदेशक प्रशांत कुमार ने बुधवार को बताया, पूरे प्रदेश में धार्मिक स्थलों पर अवैध रूप से लगाए गए लाउड स्पीकर उतारने और वैध लाउड स्पीकर की आवाज कम करने के सिलसिले में एक अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत बुधवार तक छह हजार इकतीस लाउड स्पीकर हटाए गए और उनतीस हजार छह सौ चौहत्तर ध्वनि विस्तारक यंत्रों की आवाज अनुमन्य सीमा तक कम की गई। अभी तक नहीं लगवाया high security registration number plate तो सावधान हो जाएं। जिन वाहनों का अंतिम नंबर दो और तीन हो वो पंद्रह मई तक high security registration number plate लगवा लें, नहीं तो कार्रवाई होगी और जुर्माना देना होगा। दरअसल वाहनों में high security registration plate और कलर कोटेड स्टिकर लगवाने के बीती तीन जनवरी को शासन के विशेष सचिव अरविंद कुमार पांडे द्वारा जारी किए गए थे। कई बार जारी हुई गाइडलाइन के बाद भी काफी संख्या में लोगों ने एचएसआरपी नहीं लगवाई। इसे लेकर पुनः नई तारीखें जारी कर दी गईं। इसके तहत पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस से पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस तक सभी वाहनों के अंतिम नंबरों के हिसाब से high security registration number plate लगाया जाना अनिवार्य कर दिया गया है। विदेशी कोयला आधारित उत्पादन यूनिट्स के बंद होने से बिजली संकट। uttar pradesh सहित अन्य राज्यों में बढ़ते बिजली संकट के पीछे देश में विदेशी कोयला आधारित ज्यादातर उत्पादन यूनिट्स के बंद होने को माना जा रहा है। uttar pradesh राज्य विद्युत उपभोक्ता परिषद का कहना है कि जो यूनिट्स चल रही हैं उनमें भी घरेलू कोयले का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। विदेशी कोयला आधारित यूनिट्स में घरेलू कोयले के इस्तेमाल से राज्य के बिजली उत्पादन गृहों को पर्याप्त घरेलू कोयला नहीं मिल पा रहा, जिससे बिजली का उत्पादन प्रभावित हो रहा है।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज फील्ड के अफसरों को देंगे सुशासन का मंत्र। राज्य सरकार के मंत्रियों को शुचिता का पाठ पढ़ाने के साथ उन्हें मंडलों के भ्रमण का निर्देश देने के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बुधवार को फील्ड के अफसरों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर उन्हें सुशासन का मंत्र देंगे। मुख्यमंत्री ने मंत्रिपरिषद की विशेष बैठक में कैबिनेट मंत्रियों की अगुवाई में अठारह मंत्री समूह गठित करते हुए प्रत्येक समूह को शुक्रवार से रविवार तक मंडलवार भ्रमण करने का निर्देश दिया है। मंत्री समूह में शामिल मंत्रियों को मंडल व जिलों के भ्रमण के दौरान मंडलीय समीक्षा बैठक करनी है, जन चौपाल लगानी है, सरकारी योजनाओं का हाल जानना है और ब्लॉक व तहसीलों का आकस्मिक निरीक्षण करना है। लखनऊ से आनंद विहार के लिए 10 मई से दौड़ेगी एसी डबल डेकर ट्रेन। पिछले तीन साल से ग्रीन सिग्नल का इंतजार कर रही एसी डबल डेकर ट्रेन 10 मई को फिर से दौड़ेगी। रेलवे बोर्ड ने एसी डबल डेकर ट्रेन को सप्ताह में छह दिन चलाने का आदेश जारी कर दिया। जल्द ही centre for railway information system double decker के रिजर्वेशन शुरू करने के आदेश जारी करेगा। ट्रेन नंबर एक दो पांच आठ तीन डबल डेकर ट्रेन दस मई से सप्ताह में चार दिन मंगलवार, गुरुवार, शुक्रवार और रविवार को संचालित होगी। लखनऊ जंक्शन से डबल डेकर ट्रेन सुबह चार बजकर पचपन मिनट पर रवाना होगी। ये ट्रेन आज आठ बजकर तेईस मिनट पर बरेली, दस बजे मुरादाबाद, दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट पर गाजियाबाद होकर बारह बजकर पचपन मिनट पर आनंद विहार पहुंचेगी। गोरखपुर के वही पार्क में बनेगा open air comfort zone, food court, open gym भी बनेगा। गोरखपुर विकास की दौड़ में तेजी से आगे बढ़ रहा है। यहाँ का सामान्य जनजीवन अब महानगरों के तरीके से भागम भाग में तब्दील हो गया और ऐसे शहरों को कंफर्ट जोन की बहुत सख्त जरूरत होती है। बड़े शहरों में कामकाजी लोग वीकेंड का इंतजार करते हैं ऐसी जगहों पर जाने के लिए जहां उन्हें मानसिक व शारीरिक राहत मिल सके और वो अपने आप को तैयार कर सकें अगले सप्ताह नई ऊर्जा से काम करने के लिए। इसी जीवन शैली को भांप कर राजकीय उद्यान अधीक्षक ने यहाँ एक नया प्रयोग करने का संकल्प ले लिया है। शहर के वही पार्क में कंफर्ट जोन तैयार किया जाएगा, जहां खुले आसमान के नीचे शानदार रेस्टोरेंट होगा। एनईआर की चौवन एक्सप्रेस ट्रेन में शीघ्र मिलेगा बेडरोल। रेलवे खरीदने जा रहा है आठ लाख चादरें। वातानुकूलित कोचेज में यात्रा करने वाले लोगों के लिए राहत भरी खबर है। अब सफर में उन्हें नया चादर, तकिया, कंबल और तौलिया मिलेगा। कोविड काल के बाद रेलवे ने लगभग सभी प्रमुख ट्रेन से बेडरोल की व्यवस्था तो शुरू कर दी, लेकिन यात्रियों को दो साल पहले गोदामों में रखा चादर, तकिया और कंबल ही मिल रहा है, जिनकी आयु करीब समाप्त हो चुकी है। हालांकि पुराने बेडरोल मैकेनाइज्ड लॉन्ड्री में धुलकर ही यात्रियों को उपलब्ध कराए जा रहे हैं, लेकिन वे अब अधिक दिन नहीं चल पाएंगे। ओलंपिक विलेज में बनाए जाएंगे पैंतालीस सौ फ्लैट, खेल प्रतियोगिताओं के लिए मिलेंगी विश्व स्तरीय सुविधाएं। यमुना प्राधिकरण के 2041 मास्टर प्लान में ओलंपिक विलेज भी प्रस्तावित हैं। चार सौ बयालीस दशमलव चार हेक्टेयर में ओलंपिक पार्क व विलेज बनेगा। ओलंपिक विलेज में पैंतालीस सौ फ्लैट बनाए जाएंगे। इसका उद्देश्य खेल प्रतियोगिता के लिए विश्व स्तरीय सुविधाएं, ट्रैक, स्टेडियम आदि उपलब्ध कराना है। इस विलेज में अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं के साथ ही ओलंपिक तक का आयोजन किया जा सकेगा।
पीजी डिप्लोमा इन गर्भ संस्कार प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएं 18 मई से। लखनऊ विश्वविद्यालय ने परास्नातक डिप्लोमा इन गर्भ संस्कार प्रथम semester BBA combined BFA textile design MBA सहित राष्ट्रीय कथक संस्थान के विभिन्न पाठ्यक्रमों के प्रथम सेमेस्टर परीक्षाओं का कार्यक्रम वेबसाइट पर जारी कर दिया। ये परीक्षाएं 30 अप्रैल से शुरू होकर 25 मई तक चलेंगी। पीजी डिप्लोमा इन गर्भ संस्कार प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएं दोपहर दो से शाम पांच बजे तक होंगी। जारी परीक्षा कार्यक्रम के मुताबिक 18 मई को इंट्रोडक्शन टू गर्भ संस्कार, 19 मई को थ्योरेटिकल अप्रोचेज ऑफ गर्भ संस्कार, 20 मई को ह्यूमन डेवलपमेंट, 21 मई को nutrition mother and child care, 23 मई को न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट इन गर्भ, 24 मई को वाइवा होगा। वहीं अन्य पाठ्यक्रमों का कार्यक्रम वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिए सात हजार चार सौ बयालीस मदरसों की जांच के आदेश। मदरसा आधुनिकीकरण योजना का लाभ लेने वाले सभी सात हजार चार सौ बयालीस मदरसों की जांच होगी। शासन ने जिलाधिकारियों के माध्यम से भौतिक अवस्थापना सुविधाओं की जांच के आदेश दिए हैं। पंद्रह मई तक जांच रिपोर्ट तय प्रारूप पर शासन को भेजी जानी है। जांच के लिए नगरीय व ग्रामीण क्षेत्र के लिए अलग अलग तीन तीन अफसरों की कमेटी बनाई गई है। प्रदेश के अमरोहा, कुशीनगर व गोंडा जिलों में कागजों में चल रहे फर्जी मदरसों की शिकायत मिलने के बाद सरकार ने यह निर्णय लिया है। केंद्र सरकार की ओर से मदरसा आधुनिकीकरण योजना के तहत मुस्लिम बच्चों को गुणवत्ता व आधुनिक शिक्षा के लिए अनुदान दिया जाता है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर रफ्तार भरने के लिए करनी होगी जेब ढीली। राजधानी लखनऊ को गाजीपुर से जोड़ने वाले 340 किलोमीटर लंबे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर पहली मई से टोल टैक्स वसूलने की तैयारी है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर स्थापित किए गए टोल प्लाजा के संचालन, टोल टैक्स की वसूली, छह एम्बुलेंस और बारह पेट्रोलिंग वाहन उपलब्ध कराने के लिए एजेंसी के चयन पर कैबिनेट ने मुहर लगा दी है। टेंडर प्रक्रिया के जरिए उच्चतम वित्तीय निविदा के आधार पर इंदौर की agency Messrs Prakash Asphaltings and toll highways India limited का चयन किया गया है। सातवें आसमान से सीधे धड़ाम हुआ सरसों का तेल, सत्तर रुपए गिरे दाम। देश में इन दिनों महंगाई इतनी बढ़ गई है कि आम आदमी की हालत खराब होती जा रही है। इतनी बढ़ चुकी है महंगाई कि आम आदमी की जेब का बजट ढीला हो रहा है। पेट्रोल, डीजल से लेकर एलपीजी गैस सिलेंडर तक के दामों में भारी इजाफा देखने को मिला। वहीं सोने और चांदी की कीमतों में जबरदस्त उछाल आ रहा है। लेकिन वहीं खाने पीने की चीजों में भी जोरदार उछाल देखने को मिला। सब्जियों की कीमतों में तो जबरदस्त इजाफा हुआ, लेकिन इसी बीच सरसों तेल की कीमतों में थोड़ी राहत देखने को मिल रही है। इस वक्त यूपी में सरसों तेल अपने अधिकतम रेट से सत्तर रुपए सस्ता मिल रहा है। uttar pradesh में इस वक्त सरसों तेल एक सौ चालीस रुपए पर बेचा जा रहा है। वहीं दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में सरसों तेल अधिकतम रेट दो सौ दस रुपए पर बेचा जा रहा था। यूपी के जिले में कूड़ा डालने को लेकर नए निर्देश जारी। यूपी के सहारनपुर में स्वच्छता अभियान को गति प्रदान करते हुए स्थानीय प्रशासन ने खाली पड़े प्लॉट में कूड़ा डालने पर भूस्वामी से जुर्माना वसूलने का निर्देश दिया। सहारनपुर के नगर आयुक्त ज्ञानेंद्र सिंह ने बुधवार को सफाई निरीक्षकों और सफाई नायकों को निर्देश दिए कि जिस प्लॉट में कूड़ा डाला जा रहा है उसके मालिक और नालियों में गोबर बहाने वाले डेयरी मालिकों पर जुर्माना लगाएं। उन्होंने कहा कि महानगर को स्वच्छ रखने के लिए जरूरी हो गया है कि ऐसे लापरवाह लोगों के प्रति सख्त कदम उठाए जाएं। सिंह ने कहा कि लोगों को इस दिशा में बार बार समझाने के अलावा सुधरने के लिए काफी समय दिया जा चुका है और अब समय नहीं दिया जा सकता।
अति कुपोषित बच्चों के लिए जरूरी नहीं है एंटीबायोटिक। अति कुपोषित बच्चों पर एंटीबायोटिक के इस्तेमाल की गाइडलाइन तैयार करने के लिए जीएसवीएम मेडिकल कॉलेज के बाल रोग विभाग में Indian council of medical research की निगरानी में रिसर्च चल रही है। तीन साल की अवधि के शोध के सात माह के आंकड़े भी सकारात्मक मिले, जो बताते हैं कि अति कुपोषित बच्चों पर बेवजह एंटीबायोटिक चलाने की कतई जरूरत नहीं, जब तक कि उन्हें किसी प्रकार का गंभीर संक्रमण ना हो। इस रिसर्च के पूर्ण होने पर अंतर्राष्ट्रीय मेडिकल जर्नल में प्रकाशित के लिए भेजा जाएगा। पहली बार एफआईआर पर भी लग सकता है यूपी गैंगस्टर एक्ट, चुनौती देने सुप्रीम कोर्ट पहुँची महिला को राहत नहीं। सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले में कहा गया है कि पहली बार किसी अपराध में शामिल पाए गए आरोपी पर भी uttar pradesh गैंगस्टर्स और असामाजिक गतिविधि अधिनियम के तहत मुकदमा चलाया जा सकता है। भले ही अधिनियम की धारा दो सूचीबद्ध किसी भी असामाजिक गतिविधि के लिए केवल एक अपराध प्राथमिकी आरोप पत्र दायर किया गया हो। जस्टिस एम आर शाह और बीवी नागरत्ना की खंडपीठ ने इस संबंध में एक महिला के द्वारा दायर की गई याचिका को खारिज कर दिया। याचिकाकर्ता का कहना था कि उसकी कोई आपराधिक पृष्ठभूमि नहीं है। पहली बार किसी आपराधिक मामले में उसका नाम आया। याचिकाकर्ता ने तर्क दिया कि केवल एक प्राथमिकी या चार्जशीट के आधार पर उसे गैंगस्टर या गैंग का सदस्य नहीं माना जा सकता। गोरखपुर विश्वविद्यालय अंग्रेजी की परीक्षा का पेपर बदला, गोरखपुर से लेकर देवरिया व कुशीनगर तक हंगामा। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में वार्षिक परीक्षा के दौरान बुधवार की सुबह एक बार फिर से बड़ी प्रशासनिक लापरवाही सामने आई। बीए द्वितीय वर्ष की अंग्रेजी के द्वितीय प्रश्न पत्र का पेपर बदल गया। पेपर देखने के बाद गोरखपुर से लेकर देवरिया और कुशीनगर तक के विद्यार्थियों का सिर चकरा गया। वे हंगामा करने लगे। विश्वविद्यालय प्रशासन ने इसे देखते हुए पेपर स्थगित करने का निर्णय लिया। चूक कहां हुई इसका पता अभी नहीं चल सका है। बता दें कि बुधवार को सुबह की पाली में साढ़े सात बजे से बीए द्वितीय वर्ष के अंग्रेजी द्वितीय प्रश्न पत्र की परीक्षा थी, लेकिन अंदर ड्रामा के प्रश्न पूछे गए थे। इसे देखते हुए छात्र परीक्षा कक्ष से बाहर निकल गए। अब धर्मदंड के साथ भगवाधारी को ताजमहल में एंट्री, कहा ये तो तेजो महल है। भगवा वस्त्र धर्मदंड की वजह से जगत गुरु परमहंसाचार्य को मंगलवार को कथित तौर पर ताजमहल में घुसने से रोक दिया गया, लेकिन बवाल बढ़ने के बाद आज एक अन्य भगवाधारी को ताजमहल में एंट्री दी गई। धर्मदंड के साथ ताजमहल में जाने की इजाजत दी गई। राष्ट्रीय हिंदू परिषद भारत के अध्यक्ष गोविंद पराशर बुधवार को अपने समर्थकों के साथ ताजमहल में घूमे। बाहर निकलने के बाद उन्होंने कहा कि यह हमारा तेजो महल है और इसमें सभी भगवाधारी आ सकते हैं। उधर परमहंसाचार्य ने भी कहा कि वो पांच मई को अपने शिष्यों के साथ दोबारा वहां जाएंगे। समय से आरटीआई का जवाब न देने पर सूचना आयुक्त ने सुनाई अनोखी सजा, ढाई सौ बच्चों को मिड डे मील परोसेंगे। समय से आरटीआई का जवाब न देने पर uttar pradesh सूचना आयोग ने एक अधिकारी को गाजीपुर के ढाई सौ स्कूली छात्रों को मिड डे मील खिलाने की प्रतीकात्मक सजा सुना दी। भूपेंद्र कुमार पांडे ने 2016 में सूचना के अधिकार के तहत गाजीपुर के नूनरा गांव के विकास कार्यों के बारे में जानकारी मांगी थी। ग्राम्य विकास अधिकारी और नूनरा गांव के जन सूचना अधिकारी चंद्रिका प्रसाद ने इस पर निर्धारित तीस दिनों के अंदर जवाब नहीं दिया। उन्होंने उन्हें 29 april को गांव के प्राइमरी स्कूल में छात्रों को मिड डे मील परोसने का निर्देश दिया। उप्रेती ने बीडीओ से मिड डे मील खिलाए जाने का वीडियो रिकॉर्ड करने और आयोग को भेजने का निर्देश दिया है।
कॉमन सिविल कोड कब और कैसे लागू करेगी बीजेपी सरकार? यूपी के इकलौते मुस्लिम मंत्री दानिश ने बताया प्लान। देश में समान नागरिक संहिता को लेकर चर्चा और विरोध के बीच uttar pradesh के अल्पसंख्यक कल्याण एवं वक्फ मामलों के राज्य मंत्री दानिश अंसारी ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार सभी पक्षों से बातचीत करके और जनता की राय से ही समान नागरिक संहिता लागू करने की दिशा में आगे बढ़ेगी। अंसारी ने पीटीआई भाषा से बातचीत में समान नागरिकता संहिता का मामला तूल पकड़ने से जुड़े एक सवाल के जवाब पर कहा, समाज के आगे बढ़ने के साथ चीजें बदलती भी हैं, मगर हमारे लिए जनता की राय सबसे महत्वपूर्ण है। हम सभी पक्षों से बातचीत कर और जनता से पूछ करके ही समान नागरिक संहिता की तरफ आगे बढ़ेंगे। मेरठ की केमिकल फैक्ट्री में भीषण आग, 18 मजदूरों को निकाला गया बाहर। यूपी के मेरठ जिले के मवाना में एक केमिकल फैक्ट्री में बुधवार को अचानक भीषण आग लग गई। माना जा रहा है कि आग लगने से पहले फैक्ट्री में तेज धमाका हुआ। जिस समय फैक्ट्री में आग लगी उस समय फैक्ट्री के अंदर करीब 18 मजदूर फंसे थे, जिन्हें बाहर निकाला गया। फैक्ट्री के अंदर से निकल रहा धुआं आग की हकीकत बयां कर रहा था। आनन फानन में आग की सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर दमकल की कई गाड़ियां आग बुझाने के लिए पहुंची। हालांकि अभी आग कैसे लगी इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है। केंद्रीय कर्मचारियों के बल्ले बल्ले, डीए के साथ एरियर में भी बढ़त। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। वित्त मंत्रालय की तरफ से करीब सैंतालीस दशमलव छह आठ लाख केंद्रीय कर्मचारियों और अड़सठ दशमलव छह दो लाख पेंशनर्स को फायदा मिलने वाला है। कैबिनेट ने 1 जनवरी 2022 से प्रभावी केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ते को 31% से बढ़ाकर 34% करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। केंद्रीय कर्मचारियों का डीए 31% से बढ़कर 34% होने पर 50 लाख कर्मचारियों और 65 लाख पेंशन भोगियों को सीधा फायदा होगा। किसानों की आय में 10 गुना तक हुआ इजाफा, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किया दावा। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने आजादी का अमृत महोत्सव के तहत किसान भागीदारी प्राथमिक हमारी अभियान की शुरुआत करते हुए देश भर के किसानों के साथ बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि उनकी सरकार के तहत किसानों की आय दुगनी नहीं बल्कि 10 गुना हुई। कृषि मंत्री ने किसानों की आय में 2 से 10 गुना तक की वृद्धि होने का दावा करते हुए कहा कि ऐसे प्रगतिशील किसानों को गांव-गांव में जाकर खेती कर रहे लोगों को जागरूक करना चाहिए, जिससे वो भी समृद्ध बने। आज से पाम ऑयल निर्यात पर बैन लगा रहा है इंडोनेशिया, भारत पर होगा बड़ा असर। पाम ऑयल का सबसे बड़ा उत्पादक देश इंडोनेशिया आज 28 april से पाम ऑयल और इससे जुड़े कच्चे माल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा देगा। इंडोनेशिया ने यह कदम अपने घरेलू बाजार में पाम ऑयल की कीमतों में हो रही बढ़ोतरी को देखते हुए उठाया। पाम तेल का निर्यात बैन होने से सबसे ज्यादा असर भारत पर होगा, क्योंकि भारत अपनी जरूरत का अधिकतर पाम तेल इंडोनेशिया से आयात करता है।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।